BA को English में क्या कहते हैं, इसके इलावा MA, BSC, MSC, BGOM, MCOM को क्या कहते हैं, graduate, postgraduate क्या होता है, इसको English में समझ लेते हैं सबसे पहले बात करते हैं BA की, BA को English में Bachelor of Arts कहते हैं, Bachelor of Arts और जिस व्यक्ति ने BA कर रखी होती है, उसे Bachelor कहा जाता है, English में उसे graduate भी कह सकते हैं और हिंदी में इसको सनातक कहते हैं, सनातक, इसी तरीके से जिस व्यक्ति ने MA कर रखी होती है, तो MA का मतलब होता है Master of Arts, Master of Arts, और Master को English में postgraduate भी कहते हैं, और इसको हिंदी में सनातकोतर कहा जाता है, सनातकोतर इसके लबा, BSc का मतलब होता है, Bachelor of Science, और M.Sc का आर्थ होता है, Master of Science इसी तरीके से B.com का मतलब होता है, Bachelor of Commerce, और M.com का मतलब होता है, Master of Commerce यहने कि B वाली जो है वो सारी graduate degree होती है, graduation होती है और M वाली सारी post graduate होती है, post graduation होती है अपनी English को भेतर करने के लिए ऐसी ही हजारों वीडियोज आप चैनल के home page पर जाकर देख सकते हैं और आने वाली ऐसी ही वीडियोज की notification सबसे पहले पाने के लिए चैनल को subscribe करें और bell icon को press करें